Divya Lok Se Sandesh, सोमवार 12 जुलाई 1999, प्रातः 8 बजे। प्रिय मालिक Pujya Babuji Maharaj, इन संदेशों को प्रकाशित होते हुए देखकर हम अत्यंत प्रसन्न हैं। ये अत्यंत मूल्यवान है और मेरी कुछ अन्य रचनाओं की अपेक्षा ये हृदय को ज़्यादा छुएंगे। वह उन अभ्यासियों को जो इस तरह की रचनाओं को पढ़ने में उत्सुक नहीं है, उनको कभी-कभी कठिन लगती है। इन संपर्कों पर कई प्रकार की टिप्पणियां होंगी, यह टाला नहीं जा सकता है। तर्क बुद्धि वाले लोग इसकी आलोचना करेंगे। इन्हें केवल इतना ही समझना होगा कि दूसरी दुनिया के महत्वपूर्ण घटक उनकी पहुंच से बाहर हैं। किसी आध्यात्मिक पथ का अनुसरण करते हुए वे या तो इस पहलू पर अपनी कमियों के प्रति जागरूक हो जाएंगे या इस संभावना को पूरी तरह से अस्वीकृत कर देंगे। यही उन सब के संबंध में भी सत्य है जो सबको प्रत्यक्ष नहीं होता है। इन्हें अस्वीकार करके वे एक सरल शिक्षा से वंचित रह जाएंगे जिसका लक्ष्य हृदय है। इन संदेशों से प्रस्फुटित होने वाली कंपन के अतिरिक्त वे एक विशिष्ट सूक्ष्म और प्राणाहुति से मिलने वाले लाभों से भी वंचित रहेंगे। लोगों के दिमाग को खोलने के लिए कोई भी उन्हें बाध्य नहीं कर सकता है। दूसरे लोग इसका सर्वाधिक उपयोग कर इनसे मिलने वाले सारे संभावित लाभों को पाने में सक्षम होंगे। अब समय आ गया है कि लोग इस सच्चाई को स्वीकार कर लें। ईश्वर ऐसा ही चाहता है। मानवता को अपने से परे, जिससे कुछ लोग संवाद कर सकते हैं, कि वास्तविकता को स्वीकार करना चाहिए। यह नया नहीं है और यह अनादिकाल से घटित होता आ रहा है। अब वह समय आ गया है जब इस बिंदु पर हमारी अज्ञानता धीरे-धीरे प्राप्त होनी चाहिए। इसमें बहुत समय लगेगा। लोग ज़्यादातर जिद्दी होते हैं। वे किसी भी तर्कहीन बात पर विश्वास कर लेते हैं और सत्य को अस्वीकार कर देते हैं। इस विषय में उन्हें ज़बरदस्ती समझाना संभव नहीं है। उन्हें अपनी समझ का विकास करना होगा। खुश रहो, तुमने यह कदम पहले से ही उठा लिया है। Pujya Babuji Maharaj.